हेलो गाइज वेलकम टू माई चैनल मैं अनिशा आपका स्वागत करती हूं अनिशा व्लोक्स में तो गाइज आप लोग कैसे हो उमीद करती हूं बहुत अच्छे होगे तो गाइज आज हम बनाएंगे मट्र वाली खिचडी जिसको ताड़ी भी बोलते हैं तो चलिए गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं हम लोग बनाते हैं आप लोग देखते हैं ताड़ी में डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है और यह हमारी यह अधरक वह अधरक लैसिन और मिर्च का पेस्ट बना लिया है और यह हमारे राइस जो हमने अपने फैमिली अकॉर्डिंग ले लिया हाँ भी ले सकते हैं तो चलिए मिलते हैं अब इसको बनाने के वाने कूप कर ले लिया है इसमें सरसो का तेल डाल दिया है तो गाइज इसको अच्छे से घरम होने देंगे जब तक दुआने निकलता और इसके बाद गाइस हम लोग डालेंगे इसमें जीरा तो चलिए गाइस पहले गारम हो जाएगा तेल इसके बाइस अब डालेंगे जीरा और तीन से चार काले मिर्च एक लॉंग और थोड़ी सी दाल चिनी चलिए इस तेल गरम हो रहा है यह दूआ देखे गाइस निकल कर रहा है यह गरम होने ही वाला है वस लाला हो चुका है हम इसमें खड़ी मसाले टाल देंगे द्राइन बता है से अब इसके उसका कर रहा है इसमें हम प्याज हरी मेज डाल देंगे अब इसमें हम दूब इच्छी और अजलक लेक्षिन का पेश्ची सागोडा है जिंदे अब इसको मिला ले तो रहा है इसके लेह देखे नहीं पक्तुका है अंसे से अब इसमें हम दालेंगे टोमाटरी ताकि एक्षी कशी कशा जाए तो इसमें हम देके शॉफ हो गए हमारी टोमाटरी आप इसमें हम डालेंगे अपने आलो आलो वह जो काटके रखी जी हो सब डालेंगे हमारा मसाला इसमें हंडी डालेंगे जनिया पाउडर रोमेट की है इसको डालेंगे अब हम इसको ढखके छोड़ देंगे इसको पकने देंगे वसाले को तोड़े देर के लिए अब इसमें जब मसाला हो गया है आज देंगे अब बूझ लेंगे इसमें पानी डाल दिया अपने रैस के अकोडिंग इतना चावल था अपना पानी नमक और धनिया डाल देंगे हम अब बंद कर देंगे रैस दनी आये देखिए हमने डाल दिया है तो इसमें नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अनुसार तोड़ा सा कम डालेंगे तो कि हमने टमाटर में भी डाल दिया था पानी नमक नमक स्वारी गाइस मुखल जाती पनी डाल देंगे उसके बाद हम इसको डगे पका लिया था और यह देखिए गास बनके त्यार हो गई है तो यह हमने अचार रख लिया है हाम के घर के बने हुए और ये गी है और गाइस ये देखे कितनी अच्छी है गरम गरम है चले गाइस बनाईए इंज़ोई कीजिए और गाइस हमारी वीडियो के लाइक करना शेर करना और सब्सक्राइब करना और हमारी वीडियो में नए हो तो फ्लीज